तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो दोस्तों, नवरात्रि का सीज़न चल रहा है और मीठा खा खा के परेशान हो जाते हैं। तो आज मैं आपके लिए चटपटी सी रेसिपी लेके आई हूँ। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पर सात आठ आलू बॉईल किए हुए ले लिए हैं। आलू मैंने मीडियम साइज़ लिए हैं। आप कितने लोग हैं उसके हिसाब से आप आलू ले लीजिए। तो एक मैशर की हेल्प से आलूओं को अच्छी तरह से मैश कर लेते हैं। मैश करने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा कटा हुआ धनिया और दो तीन कटी हुई हरी मिर्ची। इसके बाद आधी चम्मच जीरा डालेंगे, स्वाद अनुसार सेंधा नमक डालेंगे। अब इनको कर देते हैं हम अच्छी तरह से मिक्स। आप हाथ से भी इनको मिक्स कर सकते हैं। अब हमारी आलू की फिलिंग तैयार हो चुकी है तो अब इसको कर देते हैं हम साइड में। अब ले लेते हैं एक परात। तो इस परात में हम डालेंगे कुट्टू का आटा। ये कुट्टू का आटा हमने मेज़रमेंट करके लिया है, ये लगभग 200 ग्राम के आसपास होगा। हमने इसका मेज़रमेंट किया तो ये एक कटोरी बैठा था, वैसे ये 200 ग्राम के आसपास है। तो अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार सेंधा नमक। जैसे आप रोटियों वाला आटा गूंदते हैं ठीक उसी तरह से ये आटा भी गूंदना है। तो देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसको गूंद लेंगे और इसका एक अच्छा सॉफ्ट डो बना लेंगे। अब देखिए हमारा आटा गूंद के तैयार हो चुका है। अब इस आटे को हम बराबर बराबर पार्ट्स में तोड़ लेंगे। तोड़ने के बाद अब हम इसकी लोई बना लेंगे। बिल्कुल गोल गोल लोई बनानी है। देखिए हमने सारी लोइयां बना के तैयार कर ली हैं। अब ले लेते हैं हम चकला बेलन। जैसे आप रोटियों को बेलते हैं ठीक उसी तरह से इनको भी बेल लेंगे। और साथ में हमने कुट्टू का सूखा आटा भी लिया है। सूखे कुट्टू के आटे से हम इसको अच्छी तरह से बेल लेंगे। जैसे आप रोटियों को बेलते हैं ठीक उसी तरह से इसको भी बेल लेंगे। अब हमने ये बेल के तैयार कर लिया है, इसको कर देते हैं हम साइड में। इसे हम एक बर्तन में रख देंगे। अब दूसरी लोई को भी बेल लेते हैं। अब ध्यान रहे दोनों का साइज एक बराबर होना चाहिए। अब क्या करते हैं, जो हमने चटनी बनाई थी उसको इसके बीच में रख देते हैं। अब इस चटनी को हम चारों तरफ फैला देंगे, कोई भी जगह खाली नहीं होनी चाहिए। अब दूसरे पार्ट को हम इसके ऊपर रख देंगे और साइड से कॉर्नरों को हम प्रेस कर देंगे, जिससे कि हमने जो अंदर फिलिंग भरी है वो बाहर ना निकले। देखिए जिस तरीके से मैं कर रही हूँ उस तरीके से आपको भी करना है। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस ऑन करके हमने गैस पर तवा रख दिया है। तो इस तवे पे हमने थोड़ा सा घी डाल लिया है और इस घी को चारों तरफ फैला देते हैं, जिससे कि हमारा जो पराठा है वो चिपके ना। और इसको डालने के बाद भी साइड साइड में हमको घी डालते रहना है और आराम से इसको टर्न करना है। इसे आप आलू का पराठा भी बोल सकते हैं, कुट्टू के आटे वाला। और इस पराठे को हम पलट पलट कर अच्छी तरह से कड़क कर लेते हैं। अगर आपको और घी की ज़रूरत लगे तो आप ऊपर से घी डाल सकते हैं। अब इसको अच्छी तरह से पलट पलट के सेक लेना है। तो देखिए हमारा पराठा अच्छी तरह से सिक चुका है। अब इसको निकाल लेते हैं हम एक प्लेट में।
और हमारे और भी पराठे बाकी हैं तो उनको भी हम सेक लेते हैं। अब सारे पराठे हमने अच्छी तरह से सेक लिए हैं। देखिए, मैं आपको बीच में से काट के दिखा देती हूँ। तो देखिए, कुट्टू वाले आटे के पराठे हमारे कितनी अच्छी तरह से बनके तैयार हुए हैं। आप भी व्रत में इन पराठों को ज़रूर बनाइए। देखिए, मैंने चार पीसेस में ये पराठा काट दिया है और बाकी के पराठे ये रहे। अगर इन पराठों को आप काट के खाना पसंद करते हैं तो आप काट के खाइए, अगर वैसे पसंद करते हैं तो वैसे ही खाइए। और हाँ, इसको हरी चटनी के साथ खाइए। मैंने पिछली वीडियो में आपको व्रत वाली हरी चटनी की रेसिपी बताई थी, आप उस रेसिपी को देखने के लिए मेरी पिछली वाली वीडियो देख सकते हैं। और ये पराठे घी के साथ बहुत अच्छे लगते हैं तो हम इसको घी के साथ खाएंगे। इसके ऊपर से हम थोड़ा सा घी और डाल देंगे। अगर आप घी कम खाना पसंद करते हैं तो आप कम घी डालिए। अगर आपको घी खाना पसंद नहीं है तो आप हरी चटनी के साथ भी खा सकते हैं। ये घी और हरी चटनी दोनों के साथ ही बहुत अच्छे लगते हैं। अब मैं इसके ऊपर एक चम्मच घी डाल देती हूँ। हमारे पराठे गरम गरम है तो हमारा घी पिघल रहा है, आप देख सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और bell icon को भी क्लिक कर दीजिए, जिससे कि हमारी नई नई वीडियो आप तक पहुंच सकें। तो मिलते हैं किसी ऐसी चटाकेदार वीडियो में, तब तक आप स्क्रीन पर दिख रही इन दोनों वीडियो को भी देख सकते हैं।